बिहार की सियासत में होने बाला है बड़ा उलट सेर क्या फिर पल्टी मारेंगे मुख्य मंत्री नितीश कुमार क्या तेजस्वी के आते ही बदल जाएगा सत्ता का केंद्र नितीश कुमार ने विधायकों को सुनाया फर्मान बिहार की राजनीती में तेजी से घटना करम बदल रहे हैं अब तक बिहार में सत्ता के साज़ेदार बीजेपी और जेडियू के बीच फासले की ऐसी लकीर खिच गई है जिसे मिटा पाना अब असंभब सा दिखाई देने लगा है इसी बीच नितीश कुमार ने अपनी पार्टी के तमाम नेताओं, विधायकों और मंत्रियों के लिए एक नया फर्मान जारी कर बिहार की सियासत में किसी बड़ी अनहोनी की आशंका को और भी जादा गहरा दिया है नितीश के फर्मान के बाद पटना से लेकर दिल्ली तक की सियासी गलियारों में हल चल तेज हो गई है हालकि इस तमाम घटना करम के बीच बीजेपी की खामोशी ने बिहार में बड़े सियासी तुफान के संकेत दे रही है दरसल नितीश कुमार ने अपने तमाम मंत्रियों विधायकों और पुर्व विधायकों और नेताओं को अगले 72 घंटे तक पटना में ही रहने का फर्मान सुनाया है यानि कि अगले 72 घंटे तक पार्टी का कोई विधायक नेता, मंत्री पटना से बाहर नहीं जा सकते हैं नितीश कुमार के इस फर्मान ने बिहार की राजनीती में एक नई सुनामी लादी है राजनीतिक पंडित नितीश कुमार के आदेश को बिहार में बड़े सियासी उलट फेर से जोड़ कर देख रहे हैं यानि कि अगले 72 घंटे बिहार की राजनीती के लिए न सिर्फ समवेदन श्रील हैं बलके बिहार की सियासत में मील का पत्थर साबित हो सकते हैं ऐसा नहीं है कि नितीश कुमार और टेजस्वी यादव की नज़दीकियों से प्रदेश की जनता वाकिफ नहीं है दोनों के बीच बरती करीबी और एक दूसरे के साथ जिस तरह से दोनों सहस दिकाई दे रहे हैं वो इस बात के संकेत हैं कि इन्तीष कुमार को तेजस्वी यादव या अपने राज़त से गठबंदर में अब कोई दिक्कत नहीं है वैसे भी 2015 के चुनाव में मिली जीत के बाद दोनों मिलकर बिहार में सरकार चला चुके हैं लिहाजा अगर एक बार फिर दोनों एक साथ दिखते हैं तो इसमें ज़्यादा हैरानी नहीं होनी चाहिए बिहार की सियासित पर नजर रखने वाले राजनितिक पंडितों का कहना है कि दरसल तेजस्पी यादफ फिलहाल लंदर में है और वो कभी भी पठना वापस आ सकते हैं और उनके आने के बाद ही किसी भी तरह की घोषणा होगी इसलिए नितीश कुमार ने अपने विधायकों और मंतरियों से अगले तीन दिनों तक पटना में रहने का अईलान कर दिया है दरसल अगले तीन दिन तक सिर्फ बिहार की सत्ता और नितीश कुमार के लिए एहम नहीं है बलकि कहा तो ऐसा भी जा रहा है कि दरसल नितीश कुमार को इस बात की आश्रंका है कि जिस तरह से घटना क्रम बिहार में घट रहा है उसे देखते हुए कहीं विधायकों को तोड़ न लिया जाए सियासी जानकार बताते हैं कि दरसल नितीश कुमार अपने पुराने साथी और केंदर में मंत्री आर्सीपी सिंग के साथ कई विधायक मजबूती के साथ खड़े हैं जानकारी के मुताबिक करीब एक दर्जन या फिर उससे भी जादा विधायक RCP सिंग के गुट के बताय जा रहे हैं। उपर से अभी तक नितीश कुमार ने राजिस्भा चुनाओ के लिए अपने उमिद्बार के घोशना नहीं की है। कयास तो ये भी लगाए जा रहे हैं कि दरसल नितीश कुमार इस बार RCP सिंग से इतने जारा खफा हैं कि इस बार RCP सिंग का पत्ता कटना पक्का है। और ऐसी स्थिती में अगर विधायक पत्तना से बाहर रहते हैं तो उनके पार्टी छोड़ने की संभावना और भी ज़्यादा बढ़ जाती है। और अगर ऐसा होता है तो पहले ही तीसरे नंबर की पार्टी बन गई GDU के लिए और खत्रा सावित होगा। भरहाल नितीश कुमार इस वक्त पत्ना में हैं और जानकार बताते हैं कि वो तेजस्बी यादब के लंदन से बाफस आने का इंतजार कर रहे हैं। के बाद ही वो कोई फैसला लेंगे। भरहाल अब ऐसे में देखना होगा कि एगले तीन दिनों में बिहार का सियासी ओट किस करबट बैठता है।